हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे सेक्टर के स्टॉक्स के बारे में, यानी कि IRFC, RVNL, IRCTC, इन सब के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे और यहाँ पर देखेंगे कि आखिर सबके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स आ चुके हैं, बजट भी आ चुका है, सारी चीज़ें जो इवेंट्स लाइंड अप थे वो सब कुछ हो चुके हैं। तो अब यहाँ से इन शेयर्स का हालचाल जो है कल से जब नया हफ्ता स्टार्ट होगा तो कैसा रह सकता है, क्या यहाँ से जो पहले की तरह तेज़ी है वो फिर से देखने को मिलेगी या फिर फिर से आपको जो गिरावट वाला सिलसिला है वो कॉन्टीन्यूसली देखने को मिलने वाला है। तो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिए सो that आपको सारी चीज़ें जो हैं अच्छे से समझ में आ जाए, सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे से समझ में आ जाए। चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दीजिए सो that मुझे भी यहाँ से मोटिवेशन मिले। अब सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे कि जो IRFC है उसकी क्लोजिंग अगर आप यहाँ पर देखते हो तो नेगेटिव देखने को मिली थी, यानी कि यहाँ पर शेयर में अब जो बड़ी तेज़ी बन रही थी वो नहीं देखने को मिली और शेयर कॉन्टीन्यूसली जो गिरावट है वो दिखा रहा है। बजट के बाद से अगर आप देखोगे तो चीज़ें थोड़ी सी ऐसी ही रही हैं जिसकी वजह से करेक्शन मोड में ये शेयर्स जो हैं वो चलते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन वहीं अगर आप देखो तो पिछले एक महीने में लगभग तैंतालीस चवालीस परसेंट के रिटर्न्स अभी भी हैं इतने करेक्शन के बाद भी, क्योंकि थर्टी फर्स्ट जनवरी को शेयर एक सौ पचहत्तर रुपये के लेवल बनाकर आ चुका है। यानी कि अगर आप यहाँ पर देखते हो तो जो दो सौ रुपये के टारगेट थे वो अचीव होने वाले थे, लेकिन बजट में जो एक्सपेक्टेशन थी वैसा नहीं हुआ और इसी की वजह से चीज़ें थोड़ी सी आपको नेगेटिव देखने को मिली। क्वार्टर थ्री के बारे में हम लोग दो वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो प्रीवियस वीडियो आप देख लेना, वहाँ पे RVNL और IRFC का कंपैरिजन मैंने बताया था, तो वो आप जाके देख लेना, बार बार रिपीट करने का मतलब नहीं बनेगा। लेकिन मैं आपको यहाँ पर सबसे पहले अब दिखाता हूँ कि आखिर म्यूचुअल फंड हाउसेस क्या सोच रहे हैं और क्या कर रहे हैं। जनवरी मंथ में अगर आप यहाँ पर देखोगे तो HDFC ने बैफ यानी कि बैलेंस एडवांटेज फंड जो है इकतालीस परसेंट, फोर्टी वन परसेंट की बिकवाली कर दी है, फोर्टी वन परसेंट से अपनी होल्डिंग्स को कम कर दिया है। अब इसको नेगेटिव वे में लेना है या पॉजिटिव वे में लेना है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि हम लोग भी आपको कॉन्टीन्यूसली बोलते हैं कि जब एक हायर लेवल अचीव हो जाता है वहाँ पे पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग करनी ही चाहिए और वही स्ट्रेटजी म्यूचुअल फंड हाउसेस भी यूज़ करते हैं। यानी कि HDFC ने अपने बैलेंस एडवांटेज फंड में प्रॉफिट बुकिंग करी है, इकतालीस परसेंट से होल्डिंग कम कर दी है। वहीं Motilal Oswal, Nippon India ETF, फिर निप्पॉन इंडिया का इंडेक्स फंड, इन तीनों में आपको अच्छी खरीदारी देखने को मिली। मिराए ने भी अपने मिड कैप ETF में लगभग आधा एक परसेंट के आसपास होल्डिंग्स को इंक्रीज़ किया।
एडलवाइज ने अच्छी खरीदारी करी है, लगभग साढ़े चौदह परसेंट से अपने मोमेंटम इंडेक्स फंड में इंक्रीज करा है एलोकेशन। लेकिन मोतीलाल ने अपना जो मिड कैप ईटीएफ है और कोटक का अल्फा ईटीएफ जो है उसमें आपको बिकवाली देखने को मिली है लगभग साढ़े तीन चार परसेंट के आसपास की। लेकिन वहीं आईसीआईसीआई ने अपना जो मिड कैप इंडेक्स फंड है और एसबीआई का मिड कैप इंडेक्स फंड है, यहाँ पर खरीदारी अच्छी देखने को मिली है, लगभग पाँच और दस परसेंट के आसपास का एलोकेशन इंक्रीज हुआ है। वहीं यूटीआई ने अपना वैल्यू फंड में से छः परसेंट का एलोकेशन कम कर दिया है। लेकिन ज़ेरोधा आप सभी को पता होगा न्यू फंड्स लॉन्च हुए हैं इनके और इन्होंने अच्छी खासी खरीदारी जो है वो यहाँ पर करी है, जो आप देख पा रहे होगे। इनका लार्ज मिड कैप 250 इंडेक्स फंड है, तेईस चौबीस परसेंट से होल्डिंग्स बढ़ा दी है। वहीं नाबी और बंधन बंधन बैंक ने अपने निफ्टी अल्फा में जो है करीबन तैंतालीस चवालीस परसेंट से एलोकेशन इंक्रीज कर दिया है। यानी कि अगर आप यहाँ पर देखते हो तो आ, कुछ ही फंड हाउसेज हैं जिन्होंने यहाँ पर बिकवाली करी है, अदरवाइज मोस्टली फंड हाउसेज यहाँ पर एक अच्छी खासी खरीदारी करते हुए नज़र आ रहे हैं, जिसमें ज़ेरोधा भी आपको एक अच्छा खासा एलोकेशन बढ़ाते हुए नज़र आ रहे हैं। वहीं श्रीराम ने अपना ई एल एस एस जो टैक्स सेवर फंड्स होते हैं जिसमें तीन साल का लॉक इन होता है, तो उसमें से अपना थर्टी वन परसेंट का एलोकेशन कम कर दिया है। ठीक है, तो ये मैंने आपको जल्दी से बता दिया कि एमएफ ने आखिर जनवरी मंथ में आईआरएफसी के शेयर्स के लिए क्या कुछ एलोकेशन इंक्रीज और डिक्रीज करे हैं। और वहीं अगर हम यहाँ पर बात करें तो देखो R B N L, R B N L में भी लगभग आठ परसेंट की गिरावट थी फ्राइडे के दिन, और शेयर जो है जो तीन सौ की तरफ बढ़ा था वो अब पहुँच गया टू फिफ्टी नाइन पर, दो सौ बहत्तर का तो हाई ही बनाया था। ठीक है, अब यहाँ पर आप ये एक चीज़ देखकर चलो कि चीज़ें जो हैं वो एक ही डायरेक्शन में चलते हुए नज़र नहीं आ सकती हमेशा। अगर आप ये सोचो, क्योंकि मुझे बहुत सारे कमेंट्स भी आते हैं, जैसे छब्बीस रुपये का शेयर था आईआरएफसी का, दो सौ रुपये तक पहुंच रहा है और उसके बाद करेक्शन होकर डेढ़ सौ पे आ रहा है, तो लोग बोल रहे हैं कि जब बढ़ रहा था तब तो कि हाँ बहुत अच्छी कॉल है, आपकी वीडियोस में इंफॉर्मेशन अच्छी है, ये वो, लेकिन जैसे ही थोड़ा बहुत भी गिरता है ना, अरे आईआरएफसी तो इतना बेकार शेयर है, ये तो कभी नहीं बढ़ सकता। भाई वो छब्बीस रुपये से दो सौ पहुँचा है, तो क्या आप ये सोचोगे कि कॉन्टीन्यूसली बढ़ता ही जाएगा बढ़ता ही जाएगा? ऐसा नहीं होता। तो स्टॉक मार्केट में आपको जो छोटे मोटे करेक्शंस हैं वो देखने को मिलते ही रहेंगे, तो कंपनी एक डायरेक्शन में नहीं भाग सकती। अब इन्फोसिस, विप्रो जैसे स्टॉक्स अगर ऐसे ही चलते जाते तो आपके अकॉर्डिंग तो पता नहीं कितनी वैल्यू हो गई होती। तो वो सारी चीज़ें आपको माइंड में हमेशा रखनी पड़ेगी। अब टारगेट के बारे में जल्दी से बात कर लेते हैं। सुमित बगाड़िया चॉइस ब्रोकिंग के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, इन्होंने बोला है सपोर्ट बन रहा है आईआरएफसी का 120 120 का, जबकि यहाँ से तेज़ी अगर आएगी तो 180 का रेजिस्टेंट बनेगा, वहाँ से ब्रेकआउट मिलेगा तो शेयर दो सौ रुपये के टारगेट ईजिली अचीव कर सकता है। और जिन भी लोगों को इसमें फ्रेश बाइंग करनी है तो वो तब करें जब शेयर एक सौ पैंतीस, वन थर्टी फाइव से नीचे ट्रेड करे। यानी कि अगर आपके पास जैसे हज़ार स्टॉक्स हैं, आप और लेना चाह रहे हो तो वो आप तभी ऐड करना जब शेयर 135 से नीचे चला जाए। इस लेवल पर फ्रेश बाइंग की एडवाइस नहीं है अकॉर्डिंग टू सुमित बगाड़िया। ठीक है, अब यहाँ पे इन्होंने बोला है कि एक स्टॉप लॉस भी आप मेंटेन करके चल सकते हो एक सौ बीस रुपये का। तो ये टारगेट हैं जो कि मैंने आपको जल्दी से बता दिए हैं। अब जल्दी से बात कर लेते हैं कि आखिर IRCTC यहाँ पर चीज़ें क्या हो रही हैं। तो IRCTC में अगर आप देखोगे तो इन्होंने एक होली ओन्ड सब्सिडरी जो है वो इनकॉर्पोरेट करी है फॉर पेमेंट एग्रीगेटर बिजनेस के लिए। यानी कि इन्होंने एक एमओयू साइन किया है उत्तराखंड टूरिज्म डेवलपमेंट बोर्ड के साथ, और ये अब एक अपने बिजनेस को और ज़्यादा इन्हांस करने के लिए यहाँ पर ये सारी चीज़ें करी जा रही है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो जो IRCTC पेमेंट लिमिटेड के नाम से कंपनी इनकॉर्पोरेट करी है for the purpose of payment aggregator business. और जैसा कि मैंने आपको बताया उत्तराखंड टूरिज्म के साथ इन्होंने ऑलरेडी एमओयू साइन कर लिया। और ये अगर आप देखोगे dedicated Bharat Gaurav tourist train जो चलने वाली है तो उनके लिए यहाँ पर ये एमओयू साइन किया गया है। इससे अगर आप देखोगे तो ऑल ओवर द इंडिया के टूरिस्ट, जो टूरिस्ट हैं, जो ट्रैवलर हैं, वो उत्तराखंड विज़िट कर पाएंगे और अपने ईजिली कन्वीनियंट के साथ यहाँ पर अपने जो भी वेकेशन है इन सारी चीज़ों को एंजॉय कर पाएंगे। ठीक है, तो मेरे ख्याल से IRCTC पे भी अभी पॉजिटिव व्यू पॉइंट ही बन रहा है। बाकी कल देखते हैं कि क्या कुछ होता है। Q3 के जो नंबर्स आए थे उसका इम्पैक्ट अभी शेयर के प्राइसेस पे नहीं पड़ा है, यानी कि RVNL पे पड़ चुका है लेकिन IRFC पे नहीं पड़ा है। तो देखते हैं कि कल क्या कुछ होता है। बाकी वीडियो में अपने कमेंट ज़रूर मेंशन करके जाइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।